अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने कमेंट्स दें और बेल आइकन भी दबाएं जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके हेलो फ्रेंड्स आप आपका स्वागत थे बबली कीचन में फ्रेंड्स आज मैं फिर से एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूं जो कम खर्चे में और कम सामगरी में बनके तयार हो जाता है लिकिन खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो इसको आप किसी भी फेस्टीवल में बना सकते हैं और अभी रक्षा बंदान आने वाला है उसमें भी इसको ट्राई कर सकते हैं तो आईए जटपट रेसिपी सुरू करते है यह बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है एक कप मुमफली तो यह कच्छा मुमफली मैंने लेके भून लिया है लो फ्लेम पे दस मिनट तक भून ले तो मुमफली तेयार हो जाएगा और इसका छिलका हटा ले आप चाहे तो रोस्टेड मुमफली मार्केट में जो मिलता है उसको भी ले सकते हैं और दस से बारा काजू लिया है यह एकदम क्रंची काजू होना चाहिए सबसे पहले हमें एक मिक्सिंग जाल लेंगे और इसमें मुमफली को डालेंगे तो आदा मुमफली में इसमें डाल रही हूँ एक बार में ज़्यादा नहीं पीसेंगे और इसका एक पाउडर बनाना है तो फ्रेंस इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि एक बार में ज़ तो आपको दिखाती हूं कुछ सेकंड के लिए चला के मैंने ओफ किया था और एक बार ऐसे मिला लेंगे कि जो टुकडा रह गया है वह वापस से पिस जाए तो फिर से ऐसे ही हम चलाएंगे बस कुछ सेकंड के लिए चलाएंगे फिर ओफ करेंगे तो ऐसे एकदम फाइन पाउडर तियार होगा और बिल्कुल भी ओयल नहीं निकलेगा तो आप देख सकते हैं इसी तरह का पाउडर हमको चाहिए ही मिठाई बनाने के लिए तो सारे मुंफली और काजु को हम ऐसे ही पीस के पाउडर तियार कर लेते हैं इसके बाग मुंफली और काजु के पाउडर को मैंने एक चन्नी में डाल लिया है इसको अच्छे से चान लेंगे जिससे कि इसमें कोई भी टुकड़ा हो वो निकल जाए और एकदम फाइन पा हम अच्छे से इसको चान लेते हैं हाथों से करेंगे तो जल्दी से चन जाएगा आप देख सकते हैं इस तरह से इसका पाउडर निकल आएगा चनी से चानने के बाद इतना टुकड़ा जो मुंफली का है वो रह गया है तो इसको फिर से हम मिक्सिंग जार में डालके इसका पीस के पाउडर त्यार कर लेंगे तो इतना पाउडर निकल गया है और जो बचा है इसको भी हम उसी प्रोसेस से कुछ सेकेंड के लिए जाएगा इसको किसी दूसरे चीज में यूज कर लेंगे तो इतना फाइन पाउडर हमको मिल गया है तो इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें मैं थोड़ा सा दो चम्मच मिल्क पाउडर करूंगी जिससे कि हमारा मिठाई बहुत टेस्टी बहुत स्मूध बनेगा इसक अधा कप चीनी मुंफिली लिया था मैंने एक कप तो इसमें आधा कप चीनी डालेंगे टेस्ट के हिसाब से आप थोड़ा सा कम या ज्यादा कर सकते हैं और इसमें आधा कप की पानी डालेंगे जितना चीनी उतना पानी डालेंगे फ्रेंज मेजर्मेंट का धिहान रखेंगे तो आपकी मिठाई बहुत अच्छी बनेगी और इसको हम मेल्ट होने तक पकाएंगे फ्लेम को अन कर देते हैं और इसको हम चीनी को पका लेते हैं मेल्ट होने तक अब चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका है अब इसको हम 5 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही पकने देंगे क्योंकि एक तार की चासनी बनानी है चासनी पांच मिनिट पक चुका है अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि ये बन गया है की नहीं तो इस पेचुला से अगर आप ऐसे गिराएंगे तो जो सबसे लास्ट बूंध होगा वो लंबाई में गिरेगा तो आप ध्यान से देखें जैसे लास्ट बूंध जो है लंबाई से ऐसे गिर रहा है तो इसका मतलब चासनी तयार हो गया है अगर हाथ से लेके चेक करेंगे तो एक तार बन रहा है आप देख सकते हैं अब मिठाई को अच्छा लुक देने के लिए मैं यहां पर औरेंज फूड कलर एड़ कर रही हूँ यह उप्सनल है आप बिना कलर के भी बना सकते हैं लेकिन कलर डालने से मिठाई जो है देखने में भी बहुत अच्छा लगीगा तो इसको हम मिला लेते हैं और फ्रेंस इ ही अच्छे से हम चासनी के साथ मिठाई को मिला लेंगे दीरे दीरे एक तरफ से मिलाते जाएंगे इसको हम यह अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है तो अब इसमें हम एक छोटा चमस देशी घी अट करेंगे और इसको जब तक कि कडाही छूटने ना लगी इसको हम ऐसे ही भूनते रहेंगे फ्लेम को लो रखा है मैंने यहाँ पे और लगाता चलाते रहेंगे दो मिनिट भूनने के बाद फ्रेंट देख सकते हैं यह कडाही छूटने लगा है तो इससे ज़्यादा नहीं पकाना है अब फ्लेम को आफ कर लेते हैं एक बरतन को घी से थोड़ा सा ग्रिस कर लेंगे और मिस्रर को उसमें हम डालेंगे क्योंकि मिस्रर को थोड़ा सा ठंधा करना है ज्यादा ठंधा नहीं बस इतना ठंधा करेंगे जिससे की हम हाथों से इसको छू सके तो इस्पून से ऐसे ही चलाते हुए इसको हम थोड़ा कर लेंगे स्पून से चलाते हुए थोड़े थोड़ी देर तक मैंने इसको ठंधा कर लिया है अब हाथों से इसको मैस करेंगे हाथ को थोड़ा सा घीर से ग्रिस कर लिया है और इसको हम आठा की तरह गूनेंगे और एक सॉफ डो त्यार कर लेंगे तो ध्यान रखिएगा यह गरम रहे तभी यह काम करना है बस सावधानी से करें जिस्ते की थोड़ा हाथ ना जले अब मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहां पर एक बटर पेपर डाला है इसको थोड़ा सा घी से ग्रिस कर लेंगे आप चाहे तो बटर पेपर या फिर कोई पॉलिफीन भी डाल सकते हैं और डो को थोड़ा सा मेसे मिक्स कर लेंगे यह ध्यान रखिएगा थोड़ा गरम है तब ही इसको करना है नहीं तो पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसमें क्रैक्स पड़ सकता है तो यह अब तयार हो गया है तो अब इसमें सेफ हम दे देंगे तो सेफ देने के लिए अलग-अलग तीन पार्ट में इसका कर रही हो आप चाहे तो इसको पेड़े सेप अब को बनाना है रोल उतना फैला ले इसको तो यह एक बराबर मैंने इसको कर लिया है अब इसको हम कट कर लेंगे तो साइड को थोड़ा काटके हटा लेंगे और एक बराबर सेप में हम इसको कट कर लेते हैं एक वराबर काटने के लिए इस तरीके से हम इसको नापके काटेंगे तो फ्रेंस अभी यह थोड़ा गीला है जैसे जैसे यह थंडा होता जाएगा यह थोड़ासा सेट होके थोड़ासा हाड हो जाएगा अच्छा तेक्सिट्यर आजाएगा इसमें तो कुछ मिठाई हमारा कट तयार हो चुका है तीस को हम प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरीके से सारे मिठाई को हम काट लेते हैं रोल करते हुए तो friends हमने सारा रोल तयार कर लिया है तो आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही टेस्टी मिठाई बनके तयार हो गया है तो ये बहुत ही कम खर्चे में और कम टाइम में बनने वाला मिठाई है और इसको आप खाएंगे तो काजू कतली की याद आएगी और खाने वाला कह नहीं सकता है कि इतने कम टाइम में ये बनाया है इसको मैं तोड़के दिखाती हूँ ये बहुत ही सौफ्ट और मुँ में घुल जाने वाला मिठाई बना है तो फ्रेंस इसको आप एक बार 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 बनाने का मन करेगा ये इतना टेस्टी है तो इसको आप जरूर ट्राई करें आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपने कमेंट्स देना ना भूलें और बेल आइकन भी दबाएं जिससे की आप सारा वीडियो मेरा देख सकें तो फिर से ऐसी रेसिपी देके आउंगी मैं फिर से मिलते हैं बाई बाई